बढ़ते वजन, प्रेगनेंसी और हार्मोन में असंतुलन जैसे कई कारणों से अक्सर ब्रेश्ट का साइज बढ़ जाता है ऐसे में बढ़े हुए ब्रेश्ट के कारण कई बार महिलाओ को असहज महसूस होता है इसके चलते कई महिलाओ के मन में यहाँ सवाल रुपता है कि ब्रेश्ट के साइज को कैसे कम किया जाए इस वीडियो में हम प्रभाव साली एक्सरसाइस के बारे में बताने वाले हैं जो ब्रेश्ट के अकार को कम कर सही सेप में लाने में मदद करेगा तो आईए अब उन एक्सरसाइस के बारे में बताते हैं जिसकी मदद से आप अपने इस्तन के अकार को कम कर सकते हैं पूसप्स महिलाओ अपने इस्तनों के अकार को कम करने के लिए पूसप्स एक्सरसाइस कर सकती हैं पूसप्स आपकी छाती की मास्पेसियों को टोन करता है और इस तनों के आकार को कम करने में मदद करता है जिससे ब्रेश्ट सही सेप में आती है इससे सरीर के बाकी हिस्से में भी कसाव आता है वाल प्रेश वाल प्रेश सबसे सरल एकसरसाइस में से एक है जिसे आप कहीं भी कर सकते हैं शुरुवात करने के लिए आपको केवल एक दिवार किया वे सकता है इसकी प्रक्रिया एक नियमित पूसप्स के समान है लेकिन यहां आप इसे एक स्थाई स्थिती में करते हैं यहा करने के लिए दिवार के सामने मुह करके एक हाथ की लंबाई पर खड़े हो जाए आपके और दिवार के बीच कुछ सेंटिमीटर का एक आराम दयक दूरी बनाए अपने पैरों को कंधे की चौड़ाई जितना अलग रखे अपने हाथों की हाथेलियों को कंधे की उचाई तक दिवार से सटाकर रखे अपने पैरों को फर्स पर मजबूती से ठिका कर रखे अभ्यास के दवरान अपने पैरों को न उठाए और नहीं फिर बदल करे अब अपनी कोहोणी मूडे और अपने उपरी सरीज को दिवार को धक्का देती हुए दिवार की तरफ नीचे लेकर इस पोजिशन को 4 सेकंड के लिए होल्ड करें अपनी पीट और कुलो को सिधा रखें और सांस लेते हुए वापिस नॉर्मल पोजिशन में लौट आए डंबल फ्राई ब्रेश्ट के साइज को कम करने वाली तिसरी सबसे अच्छी एक्सरसाईज डंबल फ्राई है इससे आपकी ब्रेश्ट टोन होगी और उनका साइज भी कम होगा इस एक्सरसाईज को भी आप 15 से 20 बार कर सकती है डंबल फ्राई करने का तरीका डंबल फ्राई करने के लिए सबसे पहले जमीन पर पीट के बल लेट जाए फिर डंबल को सिधा रखे यानि यहां आखों के सामने सिधे होने चाहिए इसकी लिए छट की और अपने हाथों को सिधा कर ले लेकिन कोहनिया अनलॉक होनी चाहिए फिर दोनों हाथों में डंबल क उनकी तिसम में नीचे की और लाती रहे ऐसा करते हुए कोहनियां अनलोक रहेगी और आपकी मुठी बिलकुल टाइट रहेगी जब आप इसे पूरा नीचे लेकर आएंगे तो आपको अपनी ब्रेश्ट वाले हिस्से में काफी इस्टेच महसूस होगा अर्ध चक्रासन सरीर का वजन मोटापा और पेट की समस्याओ को दूर करने वाला ये आशन बहुत प्रचलित है ये आशन आपके ब्रेश्ट के अकार को कम करने में भी आपके लिए बहुत लबदायक सिद्ध होता है ये धीरे धीरे किन्तु निच्चित रूप से आपके इस्तनों को घटा कर उन्हें एक अच्छी बिनावट भी देता है ये आशन करने में थोड़ा सा मुश्किल है किन्तु इसके एक दो बार अभ्यास से आप इसमें पूरी तरह से निपूर्ण हो सकते हो इसे करने के लिए योग मैट पर प्रणामासन में खड़े हो जाए पैरों को सिधा रखे औ स्वांस छोड़ते हुए धीरे से पेल्विज को आगे कीवर मोडें पीछे जुकते हुए हाथों को कान को हुनीं और घुटनों की सीध में रखें सीर और चाती को उपर कीवर उठाएं इसी मुद्रा में रहकर सांस लेते और छोड़ते रहें सांस वीतर खिषते हुए वा करद मासूस होता है तो खुद पर जरह भी दबाव ना डाले जंपिंग जैक जंपिंग जैक ब्रेश्ट का सही साइज करने वाली सबसे अच्छी कार्डियो एक्सरसाइस है इसे रोजानक करने से 100% असर होता है इससे 300-400 बार रोजानक करना चाहिए इससे ब्रेश्ट का सा ईकसराइस हमारे सरीर के फैट को बर्न करने में मदद करती है अपने इस तनों के अकार को कम करने के लिए हर दिन कार्डियो एकसरसाइस जैसे जॉगिंग रर्निंग साइकिलिंग आधी करे इससे आपके इस तनों का अकार कम होगा और आप तंदूरूसत भी रहेंगी स्वीमिंग करने से आपके सीने और कंधों के मास्पेशियों पर असर पड़ता है क्योंकि इस दवरान आप अनिवारे रूप से गुरुतवा कट्सन से लड़ रहे होते हैं। रोज करीब 20 मिनट स्वीमिंग करके महिलाए आसाने से इस्तनों के आकार को कम कर सकती है। योग मांसिक रूप और साडिरिक रूप से स्वस्त होने के लिए एक सांस लेनी की क्रिया और साडिरिक इस्ट्रेचिंग का कौसल है। दिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।